हेलो गाइस हेवरीन laughter I go बनाया जाए भूर के काष़वरी ब्लोक ने हेअ हैर स्थैली हो जाए तो मेंेरा मिन कर रहा कि खजूरी चूटी बना लेति हूँ आज बहुत अच्छी लगती है मुझे ख़जूरी चोटी सारे बाल आगे रखके और फिर बनानी स्टाट की थी दो बाल निकाल लिये तो मेरे ले एक बाल महाँ पर देती हूँ एक बाल यहाँ देती हूँ ऐसे करना है देखे कैसे मैं बना रही हो इसमें टाइम तो बहुत लगता है और बहुत प्यारी भी लगती है देखे दो भाग ले रखे है मैंने बालो के थोड़े सबाल इदर लेने हैं थोड़े सबाल उदर देने हैं बस ऐसे बनाते रहो और आपकी घजूरी चोटी बड़ी उनिक सी बन जाएगी बहुत प्यारी लगती है और देखे मैं कैसे बना रही हो मेरे को मैंने सुचा जेस्टाइदी बना लूँ कल मेक अप किया था मैंने आज हेयर के उपर हो जाए यूनिक यूनिक चीज़े दिखाती रहूँगी आपको मैं जो मेरे को अच्छा अच्छा लगेगा मैं आपके दियर लाऊंगी और देखे अभी खजूरी चोटी तो हो गई है लेडी बहुत प्यारी लग रही है और देखे इत्वी प्यारी लग रही है खजूरी चोटी आप भी ऐसा बनाएगा बहुत अच्छी लगती है बाल कटिंग हो रखे हैं ले निकल रहे है देखिए कैसे लग रही है मैं पास करके दिखा रही हो आपको खजूरी चोटी बहुत प्यारी लग रही है यह मैंने बरिक बरिक बाल लेके नहीं बनाई यह मैंने मोटे मोटे बाल लेके बनाई है तब ही मेरे बाल कटे होएते निकल जाते इसलिए मैंने मोटी चोटी बनाई है देखिए इसको मैं फलपी कर रही हूँ थोड़ा फलपी लूक अच्छा लगता है ना यह थोड़ी से लटे निकाल लिए मैंने यह मैं सिंपल जोटी में भी लड़ जरू निगालती हूँ, मैंको बहुत पसंद रहे निगालना मैं सिंपल जोटी भी ऐसी बनाती हो गाइस मैंको बहुत अच्छा लगता है खजूरी चोटी बन गई है और रेडियो चुकी है और आपको कैसे लग रही है बताना मुझे तो देखिए यहां से फलपी कर रखे है मैंने वो कुछ बना नहीं रखा खली फलपी है और देखिए लोके सोड आपको लोक ऐसा लग रहा है मेरा बहुत प्यारा लग रहा है ना यह देखिए किता क्यूट सा और यूनिक सा स्टाइल है आप कभी भी कहीं भी बना के जा सकते हो बहुत अच्छा यूनिक सा स्टाइल है बहुत अच्छा लगा हो मुझे तो यूनिक सा है बहुत क्यूट सा पर आप भी बताना कमेंट बुक्स में कि आपको कैसा लगा मुझे तो अच्छा लगा देखी कितने पियारा लुक है और इसके बाद देखती हूँ मैं कौन सा लुक आपको दिखाती हूँ चलिए मैं दो चोटी बना रही हूँ देखते हैं कैसे बनाते हैं कैसे कैसे थोड़ा सा आगे से मैंने डिजाइन देने का सोच रही हूँ आगे को डिजाइन दिया जाए सिंपल ना रख्यू और पिनप लगा रही हूँ मैं आपे गुल गुल करके देखिए अच्छी से पिनप लगा रही हूँ तो भी बाद निकले ना और दो चोटी साट होगी है मेरी बननी अभी एक बन रही है अब इसके बार एक और बनेगी दो चोटी काफी टाइम बाद बनाई है मैंने वो टाइम बाद और आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब तो करो भूल की जाते हो सब्सक्राइब ज़रूर करे लो तब यह आपको अच्छी चीज़े दिखाऊंगी मैं देखिए अब यह दो चोकणव रखा रहा हो यहे देकि कैसे हो रही है दो चोकी देक्ज़ें आगे मैने क्या बना रखा है पाफ गोल गोल सा न Angeb औश प्ले बात मने चोटी सथा का है युणिक तब हुआँ सम्पल स्टाईल है यह तो बच्चा बच्चा कर सकता है यह चोटी होगी है रेडी मेरी और अबर्मेंट लगेगा है यहाँ पे अब दूसरी चोटी स्टार्ट अच्छे से कॉम कर रही हो पैदे प्लेन कर रही हो बालों को सीधे यह देखिए अब बालों को गोल गोल कर रही हो मैं आगे से और इसके बाद चोटी स्टार्ट होईगी देखिए बन गया है यह गोल गोल अब फुल थोड़ा पफ दे के इसे क्लिप लगाना है अच्छे सा पफ दिया मैंने और इसके बाद पिन अप कर दिया कि अब इसके बाद चोटी स्टाट करूंगे मैं यहां देखिए गया से देरी यो देखती रही है बड़ अच्छा आगे बहुत अच्छा बता रही हो मैं और अच्छे से टाइटी बनाने का सहोक है मुझे bonnet और चोपी टाइड इस टाइडी इतनी होएगी है ना उतने जल्दी लोंग बाल उएगे आपके और अच्छ होएगे ज़्ली बना रही हो तब या आप लोगा बोलना हो लोग और ज़्ली ज़्ली खतम हो लोग और आप सबस्क्राइब करना चलिए यह चोटी बिस्ता है मेरी हो गई है अब इसके बाद में क्या बनाऊंगी आगे देखना आप अब मेरा दूसरा पार्ट शुरू हो गया मतलब का है मही माल्क होodarा कूल कर दूसरा यह सब्सक्राइब भी के बाहरा हुआ है यह सब्सक्राइब दूसरा सब्सक्राइब कोरेकं फार्य। कि दरग चोटी है कि देखिए यह दूसरा स्टाइप सुरू हो गया मेरा स्टाइट कि अब लगेगा यहां पर अबड़ बैंड जो लगे होए थे रबड़ बैंड दोनों चोटिओं में इसको निकाल के पर एक चोटी पर लगा लिया देखिए कितना अच्छा है एक स्टाइल में दूसरा स्टाइब एक स्टाइल में दूसरा और यो निक सा और आपको कैसा लगा यह देखिए मेरा चोटी ही लग रही है मतलब चोटी में ही चोटी का स्टाइल दिया है मैंने चोटी में चोटी यह गाइस मेंने मेरा खुद का स्टाइल है मैंने का इसे नहीं सिखता और बड़े यूनिक्स है मुझे बच्पन में बनाया करती थी याद है मुझे इसलिए तो मैंने आपको बना के दिखाया देखी कि तब फिर अच्छा स्टाइल है और सोबर सा है और जल्दी बन जाता है आप अपने बच्चों को भी बना के स्कूल में दे सकते हैं चोटी चलिए अब दूसरा स्टाइल सुरू करते है अब हम लोग ये स्टाइल मेरा हो गया खतम और मेरा लूग कैसा लग रहा है बताईएगा चलिए अब मैं दूसरा स्टाइल सुरू कर रही हो ये चोटी मैंने खोल रही ये देखिए अब मैं क्या कर रही हो चोटी में ही बन बना रही हो यानि की जूड़ा देखिए चोटी को मैंने गोल-गोल कर दिया जैसे जूड़ा बनता है ना वैसे गोल-गोल कर दिया अब यहां लगेगा रबड बैंड उन चोटीों में से निकाल के ही मैंने रबड लगा दिया रबड बैंड लग चुका है यूनिक साच ये स्टाइल है मेरा यू क्यूट सो नाइस और आप भी बना सकते हो वो जल्दी बनता है और सो बैसा है और बूर क्यूट है और देखिए जो छोटी से बल बचेते हैं उनको भी लगा दिया मैंने और जो रबड बचा था वो मैंने लगा दिया अपने जुड़े पर और यूनिक से स्टाइल है ये गाइस आप भी बना सकते हो अपने इसारी पार्टी में जाना हो तो कितना प्यारा लग रहा है क्यूट सोबर देखिए बन चोटी में से दो चोटी में से एक बन और काफी प्यारा लग रहा है ब्यूटिफूल इस सोबर क्यूट सा देखिए बन कैसे बन है दो चोटी में से ये बन बन है कितां cute लग रहा है देखिये मेरा छूड़ा कितां प्यारा लग रहा है और आगे मैंने पफ दिया था आपने बालो का देखिये कितां cute से लग रहा है ये जल्दी से बञ जाता है और आप भी बना सकते हो मैं cute से लग रही हो ना guys hot, so nice और इसके बाद मैं सोच रही हो और आप मेरे लुक देखते रहिए कितना कि प्यारा लग रहा है ना और आप भी बनाईए जल्दी से अपने पच्छों के यह खुद के बालों में कि गाइस दो चोटी तो मैं को बहुत अच्छी लागे लिए खोल के फिर मैंने दो चोटी रखी अपने बालों में और बहुत अच्छी लागे लिए थी सोबर सी नाइस क्यूट सब्सक्राइब